डियर स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे nervous system of Herdmania. Herdmania का जो Nervous system होता है वो सिंपल लेस डेवलप्ड वाला होता है। तो herdmania का जो Nervous system है तो वो कैसा है? सिंपल तथा अल्प विकसित होता है। लेकिन herdmania के टैडपोल लार्वा में, टैडपोल लार्वा का जो Nervous system है वो सुविकसित तथा वेल डेवलप्ड तथा एडवांस Nervous system पाया जाता है इसकी लार्वा अवस्था में। लार्वा अवस्था में रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस के कारण, प्रतिगामी कायांतरण के कारण ये एक less character, less character sedentary adult herdmania में डेवलप होता है, जिसके कारण जो herdmania का जो Nervous system है वो सिंपल तथा लेस डेवलप्ड होता है। herdmania में इसमें जो नर्व गैंग्लियंस है, ये नर्व गैंग्लियंस फोर मिलीमीटर लंबी तथा ये पिंक कलर की होती है। इसकी पोजीशन, इसकी पोजीशन ब्रैंकियल साइफन तथा एट्रियल साइफन, ये दोनों साइफनों के मध्य में मिड डोर्सल साइड पर, मध्य पृष्ठ सतह पर मेंटल के नीचे, मेंटल के नीचे दशा रहता है, जिसे नर्व गैंग्लियंस कहते हैं। ये नर्व गैंग्लियंस दशा रहता है, जिसे अपन क्या कहते हैं? नर्व गैंग्लियंस। और इसी को क्या कहते हैं? सेरिब्रल गैंग्लियंस। और इसी को क्या कहते हैं? ब्रेन्स कहते हैं। अधिकांश ट्यूनिकेट्स में ये न्यूरल ग्लैंड की, ये अधिकांश ट्यूनिकेट्स में क्या होता है कि ये न्यूरल ग्लैंड की पृष्ठ सतह पर पाया जाता है, लेकिन herdmania में ये न्यूरल ग्लैंड के नीचे पाई जाती है। ठीक है ना, herdmania में ये न्यूरल ग्लैंड के नीचे पाई जाती है, जिसे और इसमें से ये बाइपोलर, ये बाइपोलर, ये बाइपोलर तथा मल्टीपोलर, बाइपोलर तथा मल्टीपोलर तथा बहुत सारी ये नर्व्स मिलकर ये गैंग्लियंस बनाती हैं, जैसे नर्व गैंग्लियंस कहते हैं या सेरिब्रल गैंग्लियंस या ब्रेन्स भी कहते हैं। जिसमें से ये थ्री, थ्री नर्व्स, ये थ्री नर्व्स एंटीरियर भाग की ओर निकली रहती हैं और टू नर्व्स पोस्टीरियर भाग की ओर निकली रहती हैं। अब ये न्यूरल कॉम्प्लेक्स, न्यूरल कॉम्प्लेक्स ये एक नर्व गैंग्लियंस, न्यूरल ग्लैंड तथा ये डोर्सल ट्यूबरकल्स जो आपस में मिलकर एक न्यूरल कॉम्प्लेक्स बनाती हैं, तो इसे अपन न्यूरल कॉम्प्लेक्स करते हैं।
तो ये herdmania का एल एस है, लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शन है, जिसमें आप ये इस डायग्राम में देख रहे हो, ये ब्रिंकियल साइफन है, ये एटियल साइफन है, इधर एटियल साइफन होता है। तो इन दोनों साइफनों के मध्य में मिड डोर्सल साइड पर, ये मध्य पृष्ठ सतह पर, ठीक है ना, यहाँ पर मेंटल के नीचे दसी दशा रहता है, जिसे अपन क्या कहते हैं, नर्व गैंग्लियंस कहते हैं। ये नर्व गैंग्लियंस है और ये ऊपर जो न्यूरल ग्लैंड्स होती है, ठीक है ना, इसमें से थ्री नर्व्स, वन टू और ये थ्री, थ्री नर्व्स आगे की ओर निकली रहती हैं, जबकि टू नर्व्स पोस्टीरियर भाग की ओर निकली रहती हैं। तो ये nervous system of herdmania का डायग्राम है ये वाला, और ये एल एस है, और ये इसकी न्यूरल कॉम्प्लेक्स है, और ये वेस्कुलर, ये herdmania का नर्व सप्लाई करता है ये वेस्कुलर एम्पुला को। तो ये herdmania का Nervous System देखा, जिसमें आपने ये देखा जो herdmania का जो Nervous System है वो सिंपल तथा लेस डेवलप्ड वाला होता है। धन्यवाद।